नमस्कार, मैं हूं अंकुर और आप देख रहे हैं सत्य हिंदी डॉट कॉम। सत्य हिंदी का एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पे एक लिंक दिया गया है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब एक नजर डाल लेते हैं अब तक की खबरों पर। कृषि कानूनों के खिलाफ आंदोलन कर रहे किसान आज Chakka Jam कर रहे हैं। 26 जनवरी को ट्रैक्टर रैली के दौरान जिस तरह कुछ उपद्रवी तत्वों ने हिंसा का सहारा लिया, उसे देखते हुए किसान संगठन और पुलिस दोनों ही अलर्ट पर हैं। ये Chakka Jam 12 से 3 बजे तक रहेगा। मोर्चा के नेताओं ने कहा है कि दिल्ली, एनसीआर, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड को छोड़कर बाकी इलाकों में Chakka Jam किया जा रहा है। बाकी समूचे भारत में राजमार्गों को जाम करना शुरू कर दिया गया है। किसानों ने पलवल हाईवे को बंद कर दिया है। किसानों के आज के Chakka Jam को लेकर दिल्ली पुलिस हाई अलर्ट पर है। अंतर्राष्ट्रीय हस्तियों के किसान आंदोलन पर ट्वीट के बाद बॉलीवुड के रिएक्शन पर कांग्रेस नेता और बॉलीवुड के अभिनेता shatrughan sinha ने प्रतिक्रिया दी है। सिन्हा ने एनडीटीवी से बातचीत में कहा कि बॉलीवुड और कॉरपोरेट की दुनिया में बहुत सारे लोगों ने डर, दबाव की वजह से अपनी बात कही है, लेकिन उन्हें किसानों के समर्थन में भी बोलना चाहिए था। उन्होंने ऐसे लोगों को सरकारी या राग दरबारी बताया। उन्होंने कहा कि ऐसे लोग सामाजिक या राजनीतिक मामलों में क्यों नहीं बोलते। सरकार और कुछ लोगों द्वारा इसे देश का अंदरूनी मामला बताए जाने पर सिन्हा ने कहा कि ये कैसा अंदरूनी मामला है जिनके कहने पर ये लोग ट्वीट कर रहे हैं। उन्होंने भी कभी अबकी बार ट्रंप सरकार कहा था, तो क्या इसे दखलंदाजी माने? सिन्हा का साफ इशारा प्रधानमंत्री मोदी की ओर था। प्रधानमंत्री मोदी ने न्यायपालिका को लेकर आज कहा कि भारत की न्यायपालिका एक ऐसी संस्था रही है जो हमेशा से अपने कर्तव्य के रूप में लोगों के अधिकारों के लिए खड़ी रही और जिसने राष्ट्रीय हित को प्राथमिकता दी है। pm modi गुजरात उच्च न्यायालय की डायमंड जुबली पर बोल रहे थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि हमारी न्यायपालिका ने हमेशा संविधान की सकारात्मक और रचनात्मक रूप से व्याख्या की है ताकि इसे और मजबूत किया जा सके। भारत में जारी किसान आंदोलन पर अब संयुक्त राष्ट्र संघ मानवाधिकार कार्यालय ने भी बयान दिया है। कार्यालय ने प्रशासन और प्रदर्शनकारियों से अधिकतम संयम बरतने की अपील की है। शुक्रवार शाम को जारी किए गए संदेश में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार कार्यालय ने स्पष्ट कहा कि शांतिपूर्ण सभा और अभिव्यक्ति के अधिकार की ऑनलाइन और ऑफलाइन सुरक्षा जरूरी है। ये अहम है कि सभी के लिए मानवाधिकारों का सम्मान करते हुए समतावादी समाधान निकाला जाए। ऐसा पहली बार है जब संयुक्त राष्ट्र ने भारत में जारी किसान आंदोलन पर कुछ कहा है। अब तक सरकार और प्रदर्शनकारियों के बीच 11 दौर की वार्ता हो चुकी है, लेकिन कोई नतीजा नहीं निकल पाया है। जनसत्ता के मुताबिक दिल्ली के पूर्व उपराज्यपाल नजीब जंग समेत 75 पूर्व नौकरशाहों ने नए कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों के प्रदर्शन के प्रति केंद्र सरकार के रवैये को लेकर खुला खत लिखा है। खत में कहा गया है कि किसानों को ऐसे गैर जिम्मेदार प्रतिद्वंदी के रूप में देखा जा रहा है जिनका उपहास किया जाना चाहिए, जिनकी छवि खराब की जानी चाहिए और जिन्हें हराया जाना चाहिए। पत्र में कहा गया है कि ऐसे रवैये से कभी कोई समाधान नहीं निकलेगा। उन्होंने कहा कि अगर भारत सरकार वाकई महत्वपूर्ण समाधान चाहती है तो उसे आधे मन से कदम उठाने के बजाय कानूनों को वापस ले लेना चाहिए और फिर संभावित समाधान के बारे में सोचना चाहिए।
पश्चिम बंगाल में आगामी चुनाव की तैयारियों के लिए बीजेपी आज से राज्य में रथ यात्रा निकालने जा रही है। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा रथ यात्रा का आगाज करेंगे। कहा जा रहा है कि नड्डा के साथ जनसभा करने के लिए प्रशासन ने अनुमति दे दी थी, लेकिन रथ यात्रा के लिए अनुमति नहीं दी है, क्योंकि इसको लेकर कोर्ट में याचिका दायर है, जिसकी सुनवाई 9 फरवरी को होनी है। हालांकि बीजेपी प्रवक्ता समीक भट्टाचार्य का कहना है कि हम फिर भी यात्रा निकालने जा रहे हैं। वहीं Mamata Banrejee ने एक दिन पहले ट्वीट कर कहा था कि बीजेपी झूठ बोल रही है, राज्य सरकार ने रथ यात्रा के लिए इनकार नहीं किया है। पश्चिम बंगाल में आगामी चुनाव से पहले मुख्यमंत्री Mamata Banrejee ने शुक्रवार को विधानसभा में दो दशमलव नौ नौ लाख करोड़ रुपए का अंतरिम बजट पेश किया और कई घोषणाएं की, जिनमें किसानों के लिए वार्षिक सहायता राशि बढ़ाना भी शामिल है। बता दें कि राज्य की सियासत में ऐसा पहला मौका है जब खुद Mamata Banrejee ने बजट पेश किया। वित्त मंत्री पिछले कई दिनों से बीमार चल रहे हैं। ममता ने कहा कि हमने एससी एसटी समुदायों के लिए 20 लाख घर बनाने और कच्चे मकानों को पक्का करने का निर्णय किया है। उन्होंने कहा कि उनकी सरकार बंगाल में 1.5 करोड़ नई नौकरियों के सृजन की योजना बना रही है और इस पहल के तहत सरकारी कार्यालयों में रिक्तियों को भी भरा जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य सरकार नेताजी सुभाष चंद्र बोस को श्रद्धांजलि के तौर पर राज्य स्तर पर योजना आयोग बनाना चाहती है। उन्होंने कहा कि हम हर जिले में जय हिंद भवन और न्यू टाउन में आज़ाद हिंद स्मारक बनवाएंगे। सीएम अगले वित्त वर्ष में इस योजना के लिए 100 करोड़ रुपए की मंजूरी दी है। अगस्त 2019 में विशेष राज्य का दर्जा और अनुच्छेद 370 को खत्म किए जाने के बाद से एक साल तक बिना इंटरनेट और फिर 2G के जरिए काम कर रहे जम्मू कश्मीर के लोगों की मुश्किलें अब खत्म हो रही हैं। जम्मू कश्मीर सरकार के प्रधान सचिव रोहित कंसल ने शुक्रवार को बताया है कि पूरे राज्य में 4G mobile internet सेवा को बहाल किया जा रहा है। इससे पहले पिछले साल 15 अगस्त के बाद जम्मू और कश्मीर के एक एक जिले में इंटरनेट सेवा को ट्रायल के आधार पर फिर से शुरू किया गया था। 18 महीने तक राज्य के लोग बिना या धीमे इंटरनेट के कारण परेशान रहे हैं। भारत में एक दिन में 11,713 नए कोरोना संक्रमण के मामले दर्ज किए गए हैं और पिचानवे लोगों की जान गई है, जिसके साथ ही देश भर में कुल संक्रमितों का आंकड़ा एक करोड़ आठ लाख चौदह हजार के पार हो चुका है और मृतकों की संख्या भी एक लाख चौवन हजार से अधिक हो चुकी है। फिलहाल जो एक्टिव मामले हैं वो 1,48,000 से अधिक हैं और अभी तक 54,14,000 लोगों को वैक्सीन लगाई जा चुकी है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा है कि पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को क्लासिफाइड इंटेलिजेंस ब्रीफिंग यानी गोपनीय खुफिया जानकारी नहीं मिलनी चाहिए। सीबीएस इवनिंग न्यूज को दिए एक इंटरव्यू में जो बाइडेन से जब ये सवाल पूछा गया कि ट्रंप को इंटेलिजेंस ब्रीफिंग मिलनी चाहिए अगर उन्होंने अनुरोध किया तो, इसके जवाब में बाइडेन ने कहा, मुझे लगता है कि नहीं। अमेरिकी राष्ट्रपति ने कहा कि उन्हें इंटेलिजेंस ब्रीफिंग देने का क्या मतलब है, वह क्या प्रभाव डाल सकते हैं। इसके बजाय तथ्य तो ये है कि उनकी जुबान फिसल सकती है और वह कुछ भी कह सकते हैं। सीएनएन के मुताबिक अमेरिका में पूर्व राष्ट्रपतियों को पारंपरिक रूप से इंटेलिजेंस ब्रीफिंग्स के लिए अनुरोध करने पर उन्हें यह हासिल करने की अनुमति दी जाती रही है और वर्तमान में भी कई पूर्व राष्ट्रपतियों को यह मिल रही है।
म्यांमार में तख्ता पलट के बाद सैन्य सरकार लगातार इंटरनेट पर पाबंदी लगा रही है। फेसबुक बंद करने के बाद अब म्यांमार में सोशल मीडिया साइट ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी बैन लगा दिया गया है। वहीं शुक्रवार को सैकड़ों छात्रों और शिक्षकों ने विश्वविद्यालयों में तख्ता पलट के खिलाफ प्रदर्शन किया। बता दें, संयुक्त राष्ट्र भी विश्व समुदाय से अपील कर चुका है कि सभी मिलकर इस तख्ता पलट को असफल बनाएं। भारत और इंग्लैंड के बीच चेन्नई में खेले जा रहे टेस्ट मैच का दूसरा दिन आज है। अभी तक इंग्लैंड ने मैच पर अच्छी पकड़ बना ली है। इंग्लैंड ने चार विकेट खोकर 400 रन बना लिए हैं। पारी के 132वें ओवर में इंग्लैंड ने यह हासिल किया है। कप्तान जो रूट दोहरे शतक की ओर बढ़ रहे हैं। भारत की ओर से बुमराह ने दो तो अश्विन और नदीम ने एक एक विकेट लिया है। अब तक की खबरों में इतना ही। बाकी खबरों के लिए बने रहिए सत्य हिंदी डॉट कॉम के साथ।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।